नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम itihas ke panne. अभी कुछ दिन पहले Italy में नई सरकार बनी है, प्रधानमंत्री बनी है जॉर्जिया मेलोनी, जो फ्रेटेली द Italy की लीडर हैं, ब्रदर्स ऑफ Italy. ये पार्टी जो है इसके origins national fascist party Italy की वहाँ से ट्रेस करते हैं। तो एक तरह से ये एक एक्सट्रीम right wing की सरकार Italy में बनी है बहुत सदियों बाद। इसी के साथ साथ एक और घटना है कि 1922 में, आज से ठीक 100 साल पहले, बेनितो मुसोलिनी, जिसके बारे में सब लोग जानते हैं कि वो इटालियन फांसी, फासिस्ट सरकार के नेता थे, उन्होंने एक तरह से पावर कब्जा लिया था Italy में। ये दो बिंदु हैं, इसके साथ एक और तीसरे बिंदु को हम जोड़ेंगे। 1931 में हिंदू महासभा के बड़े नेता, जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के जो संस्थापक थे, केशव बलिराम हेडगेवार, उनके एक तरह से मेंटर थे बी एस मुंजे, वो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में गए थे लंदन और वहां की यात्रा करते समय वो Italy भी गए थे, जहां उन्होंने मुसोलिनी के साथ मुलाकात भी की थी और Italy और यूरोप के बाकी कई सारे मिलिट्री स्कूल्स और ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस में समय बिताया था और बहुत इंस्पायर होके आके उसी तरह की विचारधारा को हिंदुस्तान में फैलाया था। इन तीन बिंदुओं को हम कनेक्ट करेंगे और फिर देखेंगे कि कोई इसका चौथा पॉइंट भी है या नहीं। इस मुद्दे पे बात करने के लिए मेरे साथ हैं हमारे बहुत पुराने मित्र रवि जोशी, जो जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के हमसे सीनियर स्टूडेंट रह चुके हैं। इन्होंने कई दशक भारतीय सरकार में अलग-अलग पदों पे काम किया है, हिंदुस्तान में काम किया है, विदेश में भी जाके काम किया है और अब रिटायरमेंट के बाद ये एक तरह से अक्सर कमेंट्रीज और आर्टिकल्स लिखते हैं अलग-अलग अखबारों में। मैसूर में फ़िलहाल रह रहे हैं, लेकिन हमारी ये बहुत मतलब गुड लक कहूँगा कि आप दिल्ली में आए हुए हैं। तो रवि भाई, सबसे पहले तो हमारे इस कार्यक्रम में आने के लिए आपको धन्यवाद।
थैंक यू नीलांजन, बहुत बहुत शुक्रिया आपने इस प्लेटफॉर्म में, इस बड़ी मशहूर प्लेटफॉर्म में आपने मुझे आने का इनविटेशन दिया और मौका दिया, इसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ।
आपको बुलाने का आइडिया असल में मेरे को तब मिला जब मैंने कुछ ही दिन पहले आपका एक आर्टिकल डेक्कन हेरल्ड, जो दक्षिण का एक बहुत ही रिस्पेक्टेड और रेप्यूटेड अखबार है, वहाँ पे आपने एक आर्टिकल लिखा, एडिट ओपिनियन जिसको बोलते हैं, Mussolini, Moonje and Meloni, the return of fascism.
इसमें आपने बहुत अच्छी तरह से इन तीन चीज़ों के तीन जो बिंदु हैं इनको कनेक्ट करने की कोशिश की। तो सबसे पहले तो हम बात करना शुरू करते हैं कि जो आज का जो माहौल है, इटली किस हालत में है कि एक तरह से एक्सट्रीम फार राइट की सरकार आई है, कैसे ये सिचुएशन डेवलप हुआ और क्या ये अपने आप को ओपनली डिक्लेयर कर रहे हैं कि हम फासिस्ट पार्टी हैं।
Yeah that's a very good point. ये <clears throat> ये इतिहास में जाने से पहले आज का इटली का परिस्थिति को हमको जानना चाहिए।
जी।
देखिए, आप सब लोग जानते हैं ग्रीस में क्या क्या हुआ। Greece had become a completely bankrupt economy.
हम्म।
उसके बाद ये स्पेकुलेशन था कि ग्रीस के बाद Spain and Italy will also fall into the bankruptcy list of the European Union.
ji.
तो Italy has been, Italy का इकोनॉमी बहुत ही हालत बुरी हालत में है और it is an insecure economy with lot of unemployment and lot of debts, and the governments have been facing this problem. जब भी आर्थिक परिस्थिति इस माहौल में पहुँचता है, जब लोगों को नौकरी मिलने की आशा खत्म हो जाती है, तब वो लोग राइटिस्ट पार्टीज को ज़्यादा सपोर्ट करने लगते हैं, क्योंकि rightist parties promise them that we will put an end to immigration.
Hmm.
It is the migrants who are stealing your jobs. तो ये एक जेनोफोबिया क्रिएट करते हैं उस देश में कि ये हमारे देश की संपत्ति सब लूटा जा रहा है बाहरी लोगों से, हमारे देश की नौकरी लिया जा रहा है बाहर लोगों से, तो इनको बंद करना चाहिए, इनको यहाँ से निकालना चाहिए। ये एक बहुत बड़ा मुद्दा बन जाता है। ये फ्रांस में भी बना है और इटली में भी है, इटली में कई साल से है, इंग्लैंड में भी शुरू, या करेक्ट, इंग्लैंड में भी शुरू हो गया है।
अभी इंग्लैंड में भी इसी तरह की आवाज़ें सुनाई देने जा रही है और इस तरह की बातें तो हिंदुस्तान में भी हो रही हैं हमेशा से।
In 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 fact in fact in fact England का ब्रेक्सिट का मूल उद्देश्य यही था कि पोलैंड से जो माइग्रेंट्स आ रहे हैं उनको बंद करने के लिए उन्होंने ब्रेक्सिट चूज़ किया, ब्रेक्सिट के लिए वोट किया।
जी।
और इटली में ये तो पुरानी परंपरा है। And you know this situation is almost like what was prevailing in the pre World War One in Italy.
Okay.
So it उस टाइम में भी ऐसी हालत थी, परिस्थिति बहुत ही गंभीर था कि उस टाइम में एक लुगियो फैक्टी करके प्राइम मिनिस्टर था और King Emmanuel third was the constitutional head.
जी।
और ये uh, जब अनएम्प्लॉयमेंट बहुत बढ़ती गई तो this provided a lot of man power for fascist party जो बेनिटो मुसोलिनी ने फाउंड किया था अराउंड 1919, 1917 से 1919 में ये शुरुआत किया उसने।
हम्म। हम्म।
And interestingly Mussolini started as a socialist leader.
Ji.
He was a journalist who was writing for a socialist magazine. बाद में
आज की जो प्रधानमंत्री हैं ये भी पत्रकार रह चुकी हैं।
ये भी जर्नलिस्ट, बिल्कुल ठीक बात है, ये बहुत इंटरेस्टिंग कोइंसिडेंस है। तो Mussolini started as a journalist and then He became a politic and then he he was a great follower of uh, socialist ideas and communist party. But then uh, soon when the World War One broke out, he became a great nationalist and he went and fought the war on behalf of the king and the country. तो उस टाइम में he actually started become and when he returned as a soldier from the war उसकी उसकी पूरी पर्सनालिटी और एटीट्यूड बदल गया था और वो एक बहुत बड़ा नेशनलिस्ट बन गया था। एंड उसने एक अपना पार्टी बनाने लगा। और उस टाइम में जो भी पार्टी के पावर में थी वो सब इटली के प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन नहीं ढूंढ पा रहे थे वो लोग। तो इसने सोचा कि most important thing is we have to unite first against all other countries and we have to be nationalist. तो patriotism nationalism and unity was what he focused upon. And उसके वो जब शुरू किया अपनी पार्टी उसको पॉलिटिकल सपोर्ट कहाँ से मिली ये?
जी। हम आपने पेट्रियाटिज्म ये सब चीज़ों की जो बात कर रहे हैं, अभी हाल में मैं एक जॉर्जिया मेलोनी की भाषण का एक अनुवाद पढ़ रहा था कहीं, तो वहाँ पे भी मतलब इसी तरह की आवाज़ें आती हैं, फादरलैंड को स्ट्रेस किया जा रहा है।
करेक्ट
तो लगभग मुझे ऐसा लगता है कि इनका जो बेसिक जो लिंगुआ फ्रैंका है वो वही है जो हम hitler में पढ़ने को में देखा, या फिर जो इटालियन फासिस्ट पीरियड के बारे में जब हम पढ़ते हैं, या फिर इसी तरह की भाषा मेरे को हिंदुस्तान के विनायक दामोदर सावरकर में भी बहुत मिलती है। उसी तरह की शब्दावली, उसी तरह के थॉट कंस्ट्रक्शंस देखने को मिलते हैं। तो हिंदुस्तान कनेक्शन के बारे में तो हम थोड़ी देर के बाद बात करेंगे। मैं जो कह रहा था कि मुंजे जी गए थे और इटली में जाके उन्होंने बाकायदा सब चीज़ों को देखा। थोड़ा सा और, और आ, आज के हम परिस्थिति को समझने की अगर कोशिश करें, आप कह रहे हैं कि इटली जो है एक बहुत ही मेजर इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजर रही है। तो आप जब इटली की बात कर रहे थे तो मेरे को ऐसा लग रहा था कि शायद उसमें से बहुत कुछ शायद हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था पे भी आज लागू होगी, क्योंकि उसी तरह की आ, मतलब पैंडेमिक के बाद से क्राइसिस लोग फेस कर रहे हैं।
या
तो हिंदुस्तान में हमको कितना चौकन्ने होना चाहिए उसके बारे में फिर हम बात बात करेंगे। हम ये समझने की कोशिश करना चाहते हैं कि कि इसके अलावा, अर्थव्यवस्था के अलावा इटली में इस तरह की राजनीति जो कि एक्सट्रीम राइट है, उसको कैसे लेजिटिमेसी दोबारा से मिली। आखिरकार ये इटली जो है एक फासिस्ट पीरियड से निकल चुका है और सब लोग उम्मीद करते थे कि ये डेमोक्रेसी में पूरी तरह से लोगों की आस्था हो गई है, लेकिन वो लौट के आए। लेकिन ये भी शायद सुनने को आ रहा है कि ये सरकार जो है ये अपने आप को फासिस्ट कहने की इनमें पॉलिटिकल करेज नहीं जुटा पा रही है कि अपने सही आ, मतलब रंग दिखाए। क्या ये सही है?
नहीं बिल्कुल बात ठीक है ये कहना कि but you know coming back to the ideology of fascism जो जॉर्जिया मेलोनी ने पुनर् उसको प्रकट किया कर रही है उसमें ये तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी। जी हाँ।
एक is one is God fatherland and unity.
ये तीनों के अराउंड ये लोग अपनी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी बिल्डअप करते हैं। That means the fascist are they project themselves as religious people that they are very religious people and they are whatever they're doing they are doing to protect the church. Hmm. And Christian right or the Christian church हमेशा ऐसे लोगों को सपोर्ट भी करता आ रहा है।
जी।
जैसे जैसे ट्रंप को क्रिश्चियन चर्च इन अमेरिका ने सपोर्ट किया और even in the papacy the Pope in the Vatican they have traditionally supported political parties which have which have been religious.
hmm. तो क्या Italy Italy की सरकार को भी सपोर्ट मिल रही है अभी के फ़िलहाल
Uh, अभी papacy, the Italian Pope has not come out any openly with this kind of uh, support.
पोप से अभी papacy?
मगर आप इवन बिफोर मेलोनी बर्लस्कोनी जो पावर में था Italy में वो भी राइटिस्ट था।
जी जी जी। हाँ।
हाँ अभी जो कोएलिशन आया है उसमें बर्लस्कोनी और मैथियो मैथ्यूज और एक मेलोनी ये तीनों की कोएलिशन पार्टी है जिसमें पहली बार मेलोनी की Fratelli Italy has won the majority of seats.
जी। जी। Majority से हाँ।
So she becomes, because of the numbers, she becomes the बड़ी बड़ी party, she becomes the prime minister.
हाँ because ज़्यादा बड़ी पार्टी है। मतलब इस वक्त की coalition में जब थी तो मतलब सबसे बड़ी पार्टी।
But but yes, but Berlusconi is a very heavyweight in Italian politics.
जी बिल्कुल।
और उसकी इन्फ्लुएंस हमेशा रही है और वो हमेशा राइटिस्ट पार्टी का लीडर रहा है। तो जैसे मारिन लपेन इन फ्रांस तो Italy आज यूरोप में राइटिस्ट फोर्सेस
जी जी जी। तो यूरोप में यूरोप में एक दोबारा से नियो फासिज्म हमको देखने को मिल रहा है और ये उसी का फ्रेज है।
करेक्ट उभर आ रहा है।
लेकिन मैं ये समझना चाहता हूँ कि ये क्यों घबराते हैं ये बोलने के लिए कि हमारी फासिस्ट पार्टी से लिंक है।
हाँ।
ये एक इंपॉर्टेंट चीज समझना है।
देखिए ये ये यही बात मैं अपने आर्टिकल में लिखा हूँ कि fascism is still a dirty word in Europe.
जी।
तो मगर आप हाँ <laughs> नहीं पूरी दुनिया में भी तो बिल्कुल है मगर यूरोप ने सबसे ज़्यादा सफ़र किया है फैसिज्म को और Nazism which is a version of fascism.
पूरे दुनिया में, सिर्फ यूरोप में नहीं। जी। जी जी।
So Europe ने सबसे ज़्यादा सफ़र किया तो वहाँ पर इसको आप ओपनली कह नहीं सकते आप।
जी।
मगर आप you can take xenophobia and Islamophobia इन दोनों को आप प्रोजेक्ट कर सकते हैं।
हाँ।
इन दोनों को आप यूज़ कर सकते हैं as a political ploy. Xenophobia means foreigners को बाहर रखो, इस्लामोफोबिया मीन्स
जी। विदेशी नहीं चाहिए, मुसलमान नहीं चाहिए।
मुसलमान नहीं चाहिए। तो आप इसको आगे बढ़ के आप अपना पॉलिटिकल आइडियोलॉजी को आगे बढ़ा सकते हैं।
जी।
तो ये ये these are not dirty words, these are acceptable in the European political discourse.
Ji.
So ये हालत है कि अभी आप जानते हैं कि you know whether it is in France, whether it is in Britain and Germany, you know, refugees are hated people.
Ji.
And, and though the refugees are created by the European countries themselves, मगर वो refugees को एक्सेप्ट नहीं करते हैं।
जी। नहीं, आप ब्रिटेन में भी देखिए कि जिस तरह से आ, मतलब डिस्कोर्स चल रहा है ऋषि सुनाक को लेके हिंदुस्तान में लोग इतने उत्साहित हैं, लेकिन उनको अभी भी नहीं समझ में आ रहा कि यही सरकार जो है ये बहुत you know migrants को लेके उनकी दोहरा दोहरी राजनीति है।
या हाँ।
हम समझने की कोशिश करते हैं मुसोलिनी की सरकार को और इटालियन फासिज्म। कई बार कहा जाता है कि Italian fascism was the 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 original fascist, मतलब एक तरह से बोला जाता है, और वही मॉडल को मॉडिफाई करके hitler ने किया।
Correct. करेक्ट
hitler को सबसे ज़्यादा नेगेटिवली देखा गया दुनिया में, लेकिन ओरिजिनल जो अगर सिस्टम को सबवर्ट करना किसी ने सिखाया है तो वो मुसोलिनी ने सिखाया है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो हम सबसे पहले तो ये समझना चाहते हैं कि किन हालात में उन्होंने सत्ता पे कब्जा दिया, क्या वो चुन के आए थे या किस तरह से आए थे, वो समझना है आपसे।
नहीं। नहीं देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। मुसोलिनी अक्टूबर 1922 में पूरा पूरा सौ साल पहले ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर को उसने डिक्लेयर किया कि हम मार्च ऑन रोम करेंगे।
हाँ, 1922 में, मतलब ठीक 100 साल पहले ये सब घटनाएँ हो रही थी। जी।
हाँ and he said this in front of a crowd of about forty thousand people in Milan.
जी।
तो जैसे उसने कहा कि we will march on Rome तो people started saying Roma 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 करके people started shouting.
तो लोग चलने लगे,
So he he was not left with any option but to do it जो उसने कहा। और उससे पहले उसने ये भी बोला either the government will be given to us or we will take over the government.
ठीक है।
तो उसने एक थ्रेट दिया। एंड जब इसने थ्रेट दिया तो लुइगी फाक्टो जो प्राइम मिनिस्टर था उसने किंग को एडवाइस किया आप मिलिट्री को मोबिलाइज करिए, हाँ नहीं तो ये सीज कर देंगे रोम को।
हम्म।
और हम लोग हाँ उस टाइम में constitutional head was monarch but there was a prime minister whom the king used to appoint.
उस समय इटली में मोनार्की थी। okay.
तो उसने बोला कि आप आर्मी को मोबिलाइज करिए नहीं तो ये लोग सीज कर देंगे रोम को और हम लोग काम कुछ नहीं कर पाएँगे। तो immediately order the army to come to Rome, protect Rome.
ji.
तो किंग ने क्या किया, उसने आर्मी को बोलने के बदले he sent a letter of invitation to Mussolini to come and take over power.
हम्म।
क्योंकि मुसोलिनी के पीछे all the industrial classes, the captains of industry, the business groups and the church and the political right were strongly in favor of Mussolini because they were sick and tired of a insecure government जो कुछ कर नहीं पा रही थी, हाँ, और प्रॉब्लम्स बहुत बढ़ रही थी।
hmm. हम्म।
और और मोस्ट इम्पोर्टेंट trade workers union ने वर्कर्स यूनियन ने एक जनरल स्ट्राइक किया था जिससे इटली की पूरा हालत कोलैप्स हो गया था।
वर्ल्ड वॉर पहला, पहला वॉर खत्म हो चुका था। हाँ। हम्म।
तो उससे मिडिल क्लास भी तंग आ गया था। तो वो लोग चाहते थे कि ये वर्कर्स यूनियन को ख़त्म करो। एंड मुसोलिनी ने फर्स्ट काम यही किया,
तो ये classical alliance of non democrats जिसको हम कहते हैं कि बुर्जुआ फोर्सेस, उनका अलायंस बना और इन्होंने जाके बैकडोर से एंट्री कर ली।
नॉन डेमोक्रेटिक बूर्जुआ फोर्सेस। या
उसके बाद किस तरह से इटालियन सिस्टम को सबवर्ट किया और किस तरह के लेसन्स उन्होंने hitler जैसे ताकतों को दिया।
देखिए मुसोलिनी ने क्या किया, twenty nineteen twenty two he came to power. In the two years later 1924 में उसने एक इलेक्शन ऑर्डर किया और उस इलेक्शन में पूरा फ्रॉडलेंटली उसने अपनी पार्टी को मेजॉरिटी दिला दिया।
जी। जी।
तो उसके बाद and though it was publicly widely acknowledged it was a fraudulent election, but फिर भी कुछ नहीं कर पाए लोग।
कि ये फ्रॉड है इसमें मतलब।
और उसके बाद उसने डेमोक्रेसी को ख़त्म कर दिया। He declared a dictatorship of his own party of
तो इलेक्शन के माध्यम से तो मतलब hitler भी एंट्री किए थे 1934 में।
correct correct correct. ये ये तो लिबरल डेमोक्रेसी का फेलियर भी रहा।
तो, तो क्लासिकल फासिस्ट फोर्सेस का ये है कि एंट्री तो डेमोक्रेटिक मीन से करते हैं, उसके बाद सिस्टम को सबवर्ट करते हैं धीरे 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 करके और फिर टोटल टेक ओवर करके कोई प्रिटेंस ऑफ डेमोक्रेसी नहीं रहती है।
करेक्ट। एक्चुअली मुसोलिनी ने कोई कॉन्स्टिट्यूशन को टॉपल नहीं किया, उसको किंग ने बुलाया, इनविटेशन दिया तुम सत्ता में आके सत्ता संभालो करके। So and he was given the oath of office on the Italian constitution.
जी।
तो ये पूरे पूरी तरह से आपने लिबरल डेमोक्रेटिक इंस्ट्रूमेंट्स को आपने यूज़ किया है और उससे आप सत्ता में आए। उसके बाद उसने ये सब इंस्ट्रूमेंट्स को एक एक करके ख़त्म करने लगा और इलेक्शंस खत्म हो गया। उसके बाद freedom of speech was crushed, human rights were crushed, people lost all their fundamental rights and Italy was forced to go.
Dissent
Dissent was, there's no question of dissent. I mean, when, you know, freedom of speech was the first to be crushed. So,
और जो भी सरकार के खिलाफ आवाज उठाता है उसके बारे में कहा जाता है कि ये एंटी नेशनल ताकतें हैं, यही कहा जाता था।
yes, yes, yes. In fact, yeah, जो भी, uh, in fact, uh, soon after that, Mussolini declares war against Ethiopia, which is a very interesting thing to understand.
hmm.
वो जाके अफ्रीकन कंट्री के ऊपर वॉर डिक्लेयर करता है क्योंकि he says before, again before a public audience of three four lakh people in Rome, he addresses them and says, today we have fulfilled one ambition that Italy always had, that is to have an empire.
hmm. Ji.
Italy को एक एम्पायर चाहिए था because all the European countries more
इतिहास है कि मतलब रोमन एम्पायर होता था उसको रिवाइव कर रहे थे, तो तो सत्ता तो पूरे दुनिया में और हमारे आ, बहुत आसपास पुराने एम्पायर्स को रिवाइव करने की promise करते रहते हैं।
<laughs> नहीं नहीं, आप आप देखिए, world war world war one के पहले most of the powerful European countries सब एम्पायर्स अपना अपना था, था।
जी।
Britain was the largest empire and and then there was Austro-Hungarian Empire, there was the Ottoman Empire, there was British Empire, and then Germany had its colonies, and Dutch Empire.
ji. बिल्कुल।
So Italy was feeling lost and totally no, uh, yeah, हम वीक पावर हम हमारा कुछ you know औकात नहीं है।
कि मेरे पास अकेला एम्पायर नहीं है तो
तो इसने एक वॉर शुरू किया इथियोपिया के ऊपर एंड बहुत घमासान वॉर चली और बहुत लोग मर गए उसमें। मगर इसको एक एक पॉइंट प्रूव करने को मिला कि Italy now has an empire.
तो वो एम्पायर एस्टैब्लिश के प्रोसेस को देख के काफ़ी एक्साइटेड या काफ़ी उत्साहित होके हमारे बी एस मुंजे साहब जिनको राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में बुलाया जाता है वो इटली जाते हैं और कुछ और यूरोप के जो फासिस्ट ट्रेनिंग कैंप्स वगैरह हैं वहाँ का दौरा करते हैं, लेकिन इटली में सबसे ज़्यादा समय बिताते हैं। इसके बारे में ज़रा कुछ बताएँगे?
Nilanjan, before I come to Moonje, एक पॉइंट, एक ही पॉइंट, फासिज्म जहाँ पर भी था वहाँ पर war followed, war strengthened fascism.
हाँ जी। Okay.
हाँ, युद्ध करना वो फैसिस्ट एलिट को, फैसिस्ट रूलिंग क्लास के लिए बहुत ज़रूरी था।
जी।
It also help the industrial classes. So war was a very profitable business and उससे आप पीपल्स यूनिटी को भी स्ट्रेंथन कर सकते हैं आप।
जी।
हाँ, उस टाइम में आप कोई भी मुसोलिनी को क्रिटिसाइज नहीं कर सकता, उसको आप बोल देंगे anti national, he is anti war, he is anti national.
ji.
So this is another important factor which even Marx says in his understanding of uh, characterizing of fascism.
ji. ji.
He says that uh,
कि एक भय एक का माहौल क्रिएट करना चाहते हैं, हमेशा से कुछ चीज़ को हासिल करना चाहते हैं जो कि अनअटेनेबल है और उसी के इर्द गिर्द उनकी राजनीति चलती रहती है और कहा जाता है कि चूँकि हासिल करना है तो कुछ तो त्याग करना पड़ेगा और उसमें डेमोक्रेटिक राइट्स को त्याग करना राष्ट्र के लिए बहुत ज़रूरी है।
करेक्ट. रानी
यही एक आर्गुमेंट बार बार निकल के आती है।
करेक्ट करेक्ट
तो मुंजे साहब को समझने की कोशिश करें कि वो जाते हैं और जो कुछ आपने पढ़ा है, उन्होंने जो लिखा है, हम सब लोगों ने देखा है कि वो क्या समझते हैं इटली जाके और किस तरह के, किस तरह के अपना मन में परिवर्तन लेके हिंदुस्तान लौटते हैं।
या या ये देखिए, ये बालकृष्ण शिवराम मुंजे जो हिंदू महासभा के अध्यक्ष थे फ्रॉम 1927 टू 1937 वो 1930 और 1931 में दो बार लंदन जाते
जी। जी। ये राजनीति में तो मतलब 1910 के दशक से पहले दशक से सक्रिय थे, कुछ समय कांग्रेस में थे, तिलक जी के सपोर्टर रह चुके, कांग्रेस में रहे, उसके बाद गांधी जी के आने के बाद खिलाफत मूवमेंट ने बेसिकली इन लोगों को गांधी जी से दूर कर दिया और नॉन वायलेंट मेथड्स इनको पसंद नहीं थी।
हाँ। नहीं नहीं उससे हाँ। Correct correct you are absolutely right
ये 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 और साथ ही मतलब ये मुंजे जो हैं हेडगेवार के मेंटर थे, इन्हों इनके ही उपदेश के, इनके एडवाइस के बेसिस पे ये कलकत्ता गए थे, डॉक्टर बने थे जाके और फिर लौट के आए। फिर से राजनीति में जो सक्रिय हुए और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का 1925 में गठन हुआ, सब में मुंजे जी का का स्टैंप है। तो एक तरफ हिंदू महासभा भी थे, साथ ही साथ आरएसएस के भी बहुत साथ थे।
एक एक important point Nilanjan Moonje before becoming famous in Hindu Mahasabha and or even Congress, he was a doctor, he was a trained doctor from Grant Medical College, Bombay, and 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 he became a King's Commissioned officer and South and fought for the British Empire in the Boer War in South Africa.
ji. जी, Britain में उनके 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 जी बिल्कुल, साउथ अफ्रीका में। ji. जी जी।
ये इस इससे इससे आप
तो तो ब्रिटिश साम्राज्यवाद के में उन्होंने गुलामी की थी एक तरह से।
गुलामी ये तो नहीं है। जब आप ऑफिसर बनते किंग्स कमीशन में किंग्स कमीशन ऑफिसर बनते आप तो गुलाम नहीं आप तो।
जी।
आप तो you are a part and parcel of the empire.
मतलब सिस्टम बन गए आप।
Yes, you are a part of the empire, you know, and you are recognized by the British Empire as, as having done some service.
तो क्या आपको कभी एविडेंस मिला है कि वो जो इटली गए थे ये भी ब्रिटिश सरकार ने फैसिलिटेट किया था?
इसके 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 बारे में देखिए मैं आपको दो चीज़ बताता हूँ।
क्या इसके बारे में थोड़ा शोध और होना जरूरी है?
पहले let me finish that point regarding his visit to London. वो 1930 और 1931 में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के लिए ब्रिटेन इनवाइट करता है उनको।
जाते हैं जी।
ब्रिटेन क्यों इनवाइट करता है? क्योंकि Gandhi ji was not they don't not want Gandhi ji to be sole leader of Hindus.
Ji.
So they invite they added one more person as a Hindu leader Hindu leader जो हिंदू महासभा के प्रेसिडेंट है, इसको इनवाइट करके वहाँ बिठा दिया।
जो हिंदू के तौर पे रिप्रेजेंट कर सके। जी।
तो इससे कांग्रेस के लीडर्स को और गांधी को बहुत ही आपत्ति था क्योंकि उन लोग इसके व्यू से
हाँ, जो कि उन्होंने उस समय व्यक्त किया था और इसके बहुत एम्पल रिकॉर्ड्स हमको देखने को मिलते हैं।
तो देखिए इसको इनवाइट करता है ब्रिटेन लंदन आने के लिए।
हाँ।
और लंदन थर्टी वन में लंदन आने के बाद कॉन्फ्रेंस अटेंड करने के बाद ये जाते हैं रोम।
हम्म।
तो लंदन टू रोम उन दिनों जाना कुछ पैसा तो लगता ही है it was all foreign exchange which was not available to an Indian so easily तो ये कहाँ से मिला ये मैं अभी तक हाँ, किसने फैसिलिटेट किया?
ji. फैसिलिटेट कैसे हुआ, किसने किया? हाँ ये सब।
हाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग is आप एक ऑर्डिनरी सिटीजन को जाकर इटालियन प्राइम मिनिस्टर के साथ मुलाकात करना इसको कोई somebody has to arrange it for you नहीं तो होता नहीं है ये।
जी। जी जी।
तो जब मैं रिसर्च कर रहा था तो एक बार एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात मेरे को ध्यान में आया कि मुसोलिनी को ही 1917 में ब्रिटिश स्कॉटलैंड यार्ड 100 पाउंड पर हफ्ता दे रहा पैसे दे रहा था।
Okay.
So which is which is shocking
तो उनके हम कह सकते हैं कि उनके राजनीतिक एक्टिविटीज़ को फंडिंग हो मिल रही थी, हम ये कह सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। It is a shocking thing you know as to how British intelligence agencies funding him 100 pounds per week, which today works out to 6,000 pounds uh, per week, you know, at that time, and for what purpose? So they had obviously recognized some hidden talent in him, some potential in him. तो ये वे सोच रहे थे कि ये आदमी हमारे काम आ सकता है, बहुत पोटेंशियल है इसमें, ट्रबल मेकर है ये, इसको रखना चाहिए हमारे साथ। तो उसका क्या होता है मतलब मैं अपनी पुरानी का, कार्यक्रम में जो जॉब किया हूँ उससे मैं बता सकता हूँ।
जी। हम्म। जी जी जी। जी जी।
उसमें हम लोग एक हैंडलिंग ऑफिसर को रखते हैं, वो हैंडलिंग ऑफिसर सोर्स को मैनेज करता है, ही इज़ द वन वो सब सबको पेमेंट करता है।
जी, बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
तो मेरे को लगता है कि जो हैंडलिंग ऑफिसर मुंजे का था उसने उनको फ़ोन करके बोला होगा या उनको मैसेज भी दे दिया होगा कि ये आ रहे हैं, आप इनको मुसोलिनी से मुलाकात कराइए। सो बेसिकली मेरे को लगता है कि two handling officers of the British agency helped Moonje to go and meet Mussolini, and Mussolini gets up from his chair and invites him and meets him and greets him with great affinity. Uh, and that is surprising for an ordinary citizen. And then he talks to him about, Acha, how is the struggle going on against the British?
ji ji.
Uh, what are your chances of succeeding against the British? Mm-hmm. So then Moonje says that we are fighting him and we are fighting the British, plus uh, Bose के बारे में बताते हो हाँ, आज़ाद हिंद फौज ये सब फाइट कर रहा है।
हम्म जी जी जी।
So Mussolini gets very impressed by that. Then he says, uh, then Moonje,
लेकिन उसके बाद वो वहाँ पे जो मिलिट्री स्कूल्स हैं, अब यहाँ पे मैं थोड़ा आगे बढ़ रहा हूँ कि तीन मूर्ति भवन दिल्ली में जो Nehru memorial museum and library है, वहाँ पे मुंजे के पेपर्स भी हैं। वहाँ पे कुछ स्कॉलर्स ने उनका अलग से अध्ययन किया है, जिनमें वंस अगेन एक मार्जिया कैसलोरी करके एक फेमस काफ़ी अच्छी सोशल साइंटिस्ट है, उन्होंने अच्छी किताब और उसके पहले से लिखती आई हैं।
हाँ हाँ करेक्ट करेक्ट बहुत ही बहुत ही अच्छी किताब लिखी है।
तो उन्होंने अध्ययन किया और उससे क्लियर समझ में आता है कि इटली जाके मुसोलिनी और जो इटालियन फासिस्ट इंस्टीट्यूशंस को देख के मैंने अपने शोध में ये पाया कि वो आके उन्होंने ये लिखा था कि India and particularly Hindu India need some such institutions. कौन से इंस्टीट्यूशंस जो ओपेरा नेजियोनाल बालिला Avan ग्रुस्ता, ये सब जो है such institutions for the military regeneration of Hindus.
Mm. Uh, uh, Balila.
तो military Regeneration of Hindus एक तरह से मुंजे का प्रोजेक्ट बन जाता है और हेडगेवार उसमें इन्फ्लुएंस में रहते हैं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है, और ये लोग लेट नाइनटीन थर्टीज़ में भोसले मिलिट्री स्कूल की स्थापना करते हैं, जिसमें हेडगेवार एक डायरेक्टर होते हैं और ये इसके संस्थापक होते हैं।
You know, yeah.
फास्ट फॉरवर्ड करते हैं, भोसले मिलिट्री स्कूल अभी भी एग्जिस्ट करती है। आज से करीब 10-15 साल पहले उस पर आरोप लगे थे कि जो <clears throat> समझौता एक्सप्रेस में जो ब्लास्ट हुए थे उसमें जो फोर्सेस जिन्होंने जो इन्वॉल्व थे वो लोगों ने इस ये जो एक्सप्लोसिव्स हैं इनकी हैंडलिंग की ट्रेनिंग भोसले मिलिट्री स्कूल में मिली थी। जो जो प्रिंसिपल जो एक्यूज थे कर्नल पुरोहित और साध्वी प्रज्ञा ठाकुर, इनके बारे में एक्यूजेशन थे।
Oh,
अल्टीमेटली जाके उन 2014 के बाद केस रफा दफा हो गया और इनको एक्विट कर दिया गया, लेकिन आरोप लगे थे और उन्हीं इंस्टीट्यूशन से लगे थे जो आज भी इन्वेस्टिगेशंस को कर रही हैं। तो एक हमको कनेक्ट देखने को मिलता है कि एक मुंजे गए, इंस्टीट्यूशन पैदा किया और वो इंस्टीट्यूशन को एस्टैब्लिश करने के बाद कई दशकों तक, लगभग सौ साल के करीब वो अभी भी बना हुआ है। तो हमको लगता है कि कहीं ना कहीं हिंदुस्तान में एक तबका है जिसका एक hidden fascination for Italian fascism है।
no doubt.
इसके बारे में जरा बताएँ।
देखिए, actually I must thank you for this information. मुझे ये कर्नल पुरोहित के बारे में मालूम नहीं था कि उन्होंने वहीं पर ट्रेनिंग लिया। That that confirms my no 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 that that that's an important point which that's an important point which needs to be investigated.
नहीं, ये आरोप लगे थे कोर्ट में, कभी साबित नहीं हो पाया, लेकिन ये आरोप लगे थे। हाँ
अगर ये बात सच है तो then it confirms my belief and my firm conviction that ये भोसले मिलिट्री एकेडमी जो है ना, ये बन गया model for RSS to set up all its shakhas.
Ji
And RSS ने उनको मिलिट्री ट्रेनिंग सिर्फ स्टिक्स के साथ दिया, not with weapons, weapons के साथ नहीं दिया है।
ji ji हम्म
And they but they were trained and some of them were selected professionally training के लिए भी सेलेक्ट किया।
जी जी जी
एंड उन लोगों का एक ओटीसी करके है, officer training officer training academy camp.
जी जी officer training camp
तो so this Bhonsle Military School was the model which which became which was copied by RSS all over the country.
model, right,
And today RSS claims to be the world's largest uh, civil society organization with about 2 million uh, members.
right,
So इसकी ताकत और uh, इसकी influence in the political scenario is immense.
Hmm
And we know that today people who are in control of power today in India are mainly people who came from these RSS shakhas.
Ji.
So, and their ideology, their fascination right from Moonje, Savarkar, is, has always been with Mussolini and Hitler.
hmm Ji.
And Golwalkar ने बहुत कुछ लिखा है hitler के बारे में and he says this Aryan race idea is what endorse करते हो।
जी। ji ji. बहुत उसको तो एंडोर्स करते हैं कि हम लोगों को भी उस तरह का कुछ अपनाना चाहिए एग्जैक्टली लिखते हैं।
Correct yes in fact Moonje अपनी डायरी में ये लिखता है after coming back from Italy that हमको ऐसे एक इंस्टीट्यूशन सेटअप करना चाहिए because Hindus are feeling weak and vulnerable इनकी और इनकी नॉन वायलेंस से इनकी वीकनेस और भी ज़्यादा बढ़ेगी।
जी जी जी। जी।
तो वो गांधी को इसी बात पर क्रिटिसाइज करते हैं और गांधीयन फिलोसफी को रिजेक्ट करते हैं वो। और वो कहते हैं कि हमको Hindutva, एक मस्कुलर Hindutva बिल्डअप करना चाहिए और उसके लिए fascist organisation is an ideal example and they have always uh, they are fascinated by it and they copied the model.
जी। जी।
And uh, the, the idea of an uh, internal enemy was given to them by Savarkar in his book.
तो आपसे एक आखिरी सवाल, आपके हेडलाइन में, डेक्कन हेराल्ड के इस आर्टिकल में हेडलाइन में थ्री एम्स हैं, मुसोलिनी, मुंजे, मेलोनी। एक चौथा आप जो कह रहे हैं इसमें एक चौथा एम भी है।
चौथा एम तो साबित है, वो तो अभी आज के
जी। हम आज के हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री की बात करें, उनका सरनेम भी एम से ही शुरू होता है।
एम से होता है।
तो क्या उनमें भी ये इस तरह की आपको सिमिलैरिटीज देखने को मिलती है?
तो
उनको आठ साढ़े आठ साल से आप देख रहे हैं, तो क्या उनके शब्दावली में भी जो जो आइडियाज इवोक करते हैं, क्या इसी तरह के विचार आपको दिखाई देते हैं?
देखिए, मैं इस इस सवाल को ऐसे आंसर करना चाहूँगा कि क्या हिंदुस्तान का स्टेट टुडे, आज राष्ट्र जो है हमारा फासिस्ट राष्ट्र है कि नहीं?
जी।
तो इस सवाल का जवाब देना चाहिए।
तो आपकी डायग्नोसिस क्या है?
या मेरा ये डायग्नोसिस है। देखिए, उसमें मैं चार पांच कैरेक्टरिस्टिक्स ढूंढता हूँ जो कॉमन है इटालियन फैसिज्म में और हिंदुस्तानी क्या।
जी जी जी। इटालियन फासिज्म और हिंदुस्तान की स्टेट में आज
See, first and foremost a fascist state nationalism को आगे बढ़ाता है।
जी।
हाँ, नेशनलिज्म बिकम्स द
वो अभी बढ़ाया जा रहा है।
नेशनलिज्म को कैसे बढ़ाते हैं आप? By the symbols, symbols of nation like flag, supporting the army, supporting the soldier, unity and support patriotism.
ji. hmm. ji ji Ji.
These are all characteristics of supporting national.
तो वो हो रहा है आज की तारीख।
हर घर तिरंगा, तो ये एक नेशनलिज्म को बढ़ाना देने का एक सिंबल है।
हम्म। जी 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 जी
और दूसरी बात, आप you will choose religion as your partner.
Ji.
The ruling elite chooses that they are religious people.
वो भी हो रहा है Italy में अभी इन्होंने क्रिश्चियन क्रिश्चियनिटी को अपनाया है, तो उसी तरह की हिंदू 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 ऑर्डर को स्ट्रेंथन किया जा रहा है और
हाँ, चर्च। So so correct, ruling elite अपने आप को एक हिंदू राष्ट्र को प्रोटेक्ट करना और प्रमोट करने की वादा कर वादा वादा करती है और अपने कर्तव्य अपना आ, नहीं, वो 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 पॉइंट बाद में लाता हूँ।
अपना कर्तव्य मानती है, अपना कर्तव्य मानता है, कर्तव्य पथ बन रहा है।
तो ये रिलीजन को आप पॉलिटिक्स के साथ मिक्स करके you are making the people believe that you are the only not only defending Indian republic but you are defending Indian religion.
जी Ji ji.
That is the second point. Third point is Civil rights, citizens' rights become less important, but citizens' duties duties become more important.
ji. Over national interest duties become more.
So, and even in Mussolini said duty of the citizen is more important. हाँ and he यहाँ पर कर्तव्य कर्तव्य वर्ग जो आज पथ का
और यहाँ पे भी यही देखने को मिल रहा है बार बार ड्यूटीज, कर्तव्य पथ जो है वो वही चीज को अल्टीमेटली पिछले छह साल से करीब लगातार बोले जा रहे हैं कि फंडामेंटल ड्यूटीज जो कॉन्स्टिट्यूशन में emergency के दौरान insert किए गए थे, more important than fundamental rights.
correct correct that is more important correct.
Rights की बात मत करिए। और कोई सिमिलैरिटी बिटवीन?
So इससे इससे इस, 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 इसमें एक एक और सटल नुआंस है। आप जब फंडामेंटल ड्यूटीज़ को सपोर्ट करने लगते हैं और प्रमोट करने लगते हैं, आप राइट्स अब्यूजर्स को छुपा देते हैं।
जी,
राइट्स अब्यूजर्स को सिटीजन एक्सेप्ट करने लगता है क्योंकि राइट अब्यूज हो रहा है, क्योंकि national unity is important, national unity is more important, national goals are more important.
राष्ट्र को जरूरत है। ji Ji ji
So rights abuses are not not are negligible, चाहे वो कश्मीर में हो, चाहे कहीं भी।
जी। और कोई similarity between fascist?
I'll tell you. And then other similarities are intellectuals and journalists are targeted because they are the ones who question the authority, who question the basis of authority.
Right, तो सवाल उठाना मुश्किल है।
सवाल उठाना, हाँ। तो ये मुसोलिनी के टाइम में भी और hitler के टाइम में भी journalist were, intellectuals were targeted and they were either executed और they were sent out, exiled out of the country.
ji
अब हिंदुस्तान में भी वही हो रहा है।
जी जी
एंड रिसेंटली हमारे यहाँ तो एक अर्बन नक्सल्स करके कैटेगरी शुरू कर दिया है सरकार ने।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अभी रिसेंटली अक्टूबर महीने में प्राइम मिनिस्टर एक भाषण में कहा, उन्होंने होम मिनिस्टर को एड्रेस करते हुए कहा, अर्बन नक्सल्स के अलावा वन मोर pen gun toting and pen wielding Naxals.
हम्म कलम जो चलाते हैं, pen pen भी जी
या पेन वील्डिंग आदमी को आप नक्सल करके लेबल करने लगे तो इससे खतरा है।
जी हाँ जी
तो इससे आप, आप you don't want any writer to write against your government, to criticise your government.
ji ji तो किसी तरह का डिसेंट को खत्म करना।
Correct.
Ji
So you are, you are curtailing duty, your rights, you are curtailing freedom of expression and speech, you are curtailing, um, you know, your right to movement. You can't even openly criticize, say anything.
ji Ji
Like, you know, we have seen how people, stand-up comedians were targeted in this country.
ji
So even, uh, even cracking jokes against the government, वो crime हो सकता है.
तो हंसना भी मना है। ji जी मजाक करना भी मना। जी
Uh, it will be brought under UAP Act.
Ji
So, and you know, and even, uh, you know, they start controlling the, and it's a sexist con- uh, regime, you know, it, it controls women.
ji Ji
And even Mussolini and Hitler के regime में women were second rate, sub, subhuman citizens.
Ji
Same thing is happening now in India with the Love Jihad Act. You know, you are not only controlling the choice of a girl to marry a person, but you are giving the choice to the parent of the girl.
ji Ji.
So that is sexism. That's patriarchy.
आपने बहुत सारे सिमिलैरिटीज जोड़े। हम उम्मीद करते हैं कि आपके सारे जो कनेक्शंस हैं वो सही साबित ना हो।
<laughs> No, no.
रवि जोशी जी हमारे साथ आके जुड़ने के लिए और ये चर्चा में हिस्सा लेने के लिए बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
अंग्रेजी में एक कहावत है कि those who do not learn from history Are destined to relive those days, are condemned to repeat it.
Are condemned to repeat it.
Yes, thank you for reminding the correct way. तो हिंदुस्तान में बहुत कुछ देखा है जनता ने, लेकिन सीख हम सबसे ले सकते हैं। इंश्योर हम ही लोगों को करना है कि दूसरों का इतिहास हमारा आज और भविष्य ना बन जाए। नमस्कार।